मुड़ापांडी ब्लॉक की ग्राम पंचायत खरकपुर जगतपुर में संभल सांसद वर्क और पूर्व राजसभा सांसद जावेद लिखा और खलील एहमद पूर प्रधान पहुचे उनके दॉरा एक चुनावी सभा को संभोधित किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि उत्तर प्रधेश में जिस तरह से प्रधेश को भाजपा की योगी सरकार ने पूरी तरह बर्बात करके रख दिया है क्योंकि प्रदेश के नौजवानों को नौकरी की जगार नौकरी मांगने पर लाठी डंडों से अपनी पुलिस द्वारा पिटवाया गया है इस बार लाठी खाने वाले नौजवान भाजपा का सूपड़ा साफ करने का काम करेंगे तो वहीं इन नेताओं को शेतर की जनता ने भरोसा दिलाया है कि इस बार सपा उम्मीदवार जिया और रहमान को भारी मतों से जिता कर अकले श्यादब को मुख मंत्री बनाने का काम करेंगी साथ ही जिला महसेचिप ने बोलती हुए कहा कि जिस तरह से दो बार विधायक रहे विधान सभा 29 से उन्होंने जनता से जम कर लूट पार्ट करने का काम किया था जनता से लूट पार्ट की रिपोर्ट जब हाई कमान तक पहुची तो सपा मुख्या ने उनको टिकट न देकर इमांदार प्रत्याशी जियाओर रहमान वर्प को विधान सभा 29 का प्रत्याशी बना कर जनता के बीच भेजा है परदान जी के यहां समाजबाधी पार्टी का एक बड़ा जन जहलाव है और समाजबाधी पार्टी के तमाम ही बड़े लीडर जैसे जावेद अली खान और एक राश्ट्र अध्येग सित्धार्शिण और जियाओर रहमान साब और तमाम समाजबादी पार्टि की मरदवास जिले की लोवी आज यहां पर खरकपुर में बहुत बड़े जंशलाब के रूप में प्रोग्राम है और इंशालला यह एक प्रोग्राम इतिहाजिक प्रोग्राम है और हम जियाओ रह्मान को इंशाल्ला आपकी बार 60,000 बोटों से जितांगे बतादे कि अगामी विधानसवा चुनाव को लेकर सूबे में बढ़ती हुई सरगर्मिया साफ देखी जा रही है